जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Gyan RBL में। दोस्तों आज हम देख रहे हैं इतिहास का छठा पार्ट, यानी मगध के उदय के बारे में देखेंगे, Magad Samrajya के बारे में संपूर्ण चीजें देखेंगे। आपको बता दें ये क्लासेस आपके सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट, चाहे वो यूपी पुलिस एग्जाम हो, UPSI हो, यूपीएसआई हो, पेट हो, जूनियर असिस्टेंट हो, किसी भी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए शुरू करते हैं। उसके पहले बता दूं कि साथियों जो हम इतिहास पढ़ा रहे हैं उसको हमने एक प्लेलिस्ट बना के डाल दिया है। आप अगर चाहते हैं संपूर्ण देखना दोस्तों इतिहास, तो आप इस प्लेलिस्ट पर जाकर के संपूर्ण इतिहास पढ़ सकते हैं। संपूर्ण इतिहास के नाम से हमने बना दिया है। इसके अलावा अगर संपूर्ण हिंदी आप देखना चाहते हैं दोस्तों, यहाँ जाकर के पढ़ सकते हैं, ठीक है। और आपको बता दें जो बच्चे को जो जिन बच्चों को ये PDF चाहिए दोस्तों, मैं आपको बता दूँ ये PDF पेड है, मात्र पचास रुपये में आपको ये मिल जाएगी। कैसे मिलेगी? हमारे Gyan RBL ऐप पे जाइए, वहाँ से दोस्तों इसको परचेज कर सकते हैं। इस नाम से इस तरीके से आपको लिखा हुआ मिल जाएगा, बना हुआ मिल जाएगा दोस्तों, भारतीय इतिहास व आंदोलन। इसमें दोस्तों आपको बता दें कि सम, पूरा इतिहास मिल जाएगा आपको, ठीक है। प्राचीन हो गया, मध्यकालीन और आधुनिक, उसके अलावा आंदोलन, संपूर्ण इतिहास आपको मिल जाएगा दोस्तों PDF के रूप में। धीरे धीरे दोस्तों उसमें सारी PDF डला दी जाएंगी, आप परचेस कर लीजिएगा, ठीक है। और दोस्तों ये हमारा जूनियर असिस्टेंट का बैच है, मात्र 399 रुपये में चाहिए तो आप ले सकते हैं, ठीक है। तो जाइए हमारे Gyan RBL ऐप पे, जैसे जाते हैं दोस्तों ये देखिए मिल जाएगा संपूर्ण भारतीय इतिहास ई बुक, ये आप पचास रुपये में इसको ले सकते हैं। इसका दोस्तों कंप्यूटर बैच है हमारा, ठीक है, एक सौ निन्यानवे रुपये में हो जाएगा पाँच मार्च के बाद, ठीक है। तो ये है दोस्तों स्टैटिक जीके है। इसके अलावा दोस्तों ये जूनियर असिस्टेंट का बैच है, आप जो चाहिए वो ले सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो साथियों चलिए देखते हैं मगध का उदय। देखिए जब हमने सोलह महाजनपद के बारे में देखा था, कितने महाजनपद दोस्तों? टोटल सोलह महाजनपदों के बारे में देखा था। सोलह महाजनपदों में से एक जनपद था, एक महाजनपद था मगध, ठीक है। सोलह महाजनपदों हमने देखा था दोस्तों, कहाँ से उसका उल्लेख मिला था? तो भगवती सूत्र, ठीक है। तो देखिए अब बात करते हैं कि यह सबसे शक्तिशाली महाजनपद, दोस्तों ये आपके वीडियो और एग्जाम में भी पूछा गया क्वेश्चन था कि सबसे शक्तिशाली महाजनपद कौन सा था, तो मगध था। इसकी राजधानी क्या थी? गिरिव्रज या राजगृह, ठीक है, UPSI में पूछा गया है, ठीक है, याद रखेंगे। और आपको बता दें ये कहाँ था, तो आपको बता दें कि प्राचीन काल में गंगा नदी के दक्षिण के क्षेत्र को मगध के नाम से जाना था। दोस्तों ये क्वेश्चन आपके एसएससी जीडी 2022 में पूछा गया। प्राचीन काल में गंगा नदी के दक्षिण के क्षेत्र को मगध के नाम से जाना जाता था। दोस्तों ये मगध का क्षेत्र था, ठीक है। और मगध का सबसे पहले उल्लेख दोस्तों कहाँ मिलता है, तो अथर्ववेद में दोस्तों मगध के बारे में उल्लेख मिलता है। दोस्तों किस वेद में? अथर्ववेद में मगध के बारे में भी उल्लेख मिलता है, ठीक है। अगर मैं बात करूं दोस्तों कि Magad Samrajya पर दोस्तों कितने शासन हुए, कितने वंश आए दोस्तों, मगध के साम्राज्य पे कितने वंश आए टोटल, तो दोस्तों तीन वंश आए। Haryak Vansh, क्या दोस्तों, Haryak Vansh 544 से लेकर के 412 ईसा पूर्व तक चला। फिर दोस्तों Shishunag vansh आया, 412 से लेकर के दोस्तों 344 ईसा पूर्व तक रहा। और उसके बाद दोस्तों नंद वंश आया, 344 से लेकर के 322 तक चला। उसके बाद दोस्तों नंद वंश के अंतिम शासक घनानंद होते, इनको दोस्तों मार के, घनानंद को दोस्तों पराजित करके मौर्य साम्राज्य की नींव डालते हैं चंद्रगुप्त मौर्य, चाणक्य की सहायता से, ठीक है। तो दोस्तों तीन वंश बैठते हैं किस पर?
मगध की गद्दी पर, ठीक है। याद रखेंगे दोस्तों, तीनों वंश के बारे में पढ़ेंगे, Haryak Vansh, Shishunag vansh, फिर नंद वंश, ठीक है। चलिए तो देखते हैं दोस्तों Haryak Vansh के बारे में। साथियों अगर Haryak Vansh की बात करते हैं तो इसका समयकाल कितना था? तो 544 से लेकर के 412 ईसा पूर्व तक। दोस्तों Haryak Vansh का कार्यकाल क्या था? 544 से लेकर के 412 ईस्वी तक, ठीक, ईसा पूर्व तक, ईस्वी नहीं ईसा पूर्व तक। और आपको बता दें जो Haryak Vansh था ये दोस्तों बौद्ध धर्म का समर्थक था, यानी कि इसके जो राजा थे वो बौद्ध धर्म को मानते थे, ठीक है। संस्थापक कौन था इसका? बिंबिसार। याद रखेंगे, देखिए एसएससी जीडी पूछा गया था कि Haryak Vansh के संस्थापक कौन थे, तो बताइएगा बिंबिसार, ठीक है। और राजधानी क्या थी Haryak Vansh की? तो राजगृह थी। क्या थी Haryak Vansh की राजधानी? क्या थी? राजगृह या फिर गिरिव्रज थी, ठीक है। चलिए अब पहले शासक दोस्तों आते हैं Haryak Vansh के जो संस्थापक थे बिंबिसार, इनके बारे में पढ़ते हैं। तो बिंबिसार का समय कब से कब तक था? तो 544 से लेकर के चार सौ बानबे ईसा पूर्व तक बिंबिसार दोस्तों मगध की गद्दी पर बैठते हैं, ठीक है, Haryak Vansh के संस्थापक, ठीक है। चलिए तो दोस्तों आपसे पूछेगा कि मगध का वास्तविक संस्थापक कौन था? दोस्तों बिंबिसार थे, ठीक है। Haryak Vansh का संस्थापक कौन था? वो भी बिंबिसार था, क्योंकि मगध गद्दी पर दोस्तों सबसे पहले कौन सा वंश आता है? Haryak Vansh. और Haryak Vansh के संस्थापक कौन होंगे? बिंबिसार होंगे। तो यही दोस्तों मगध के भी हो जाएंगे। इनकी राजधानी इन्होंने क्या बनाई? गिरिव्रज या फिर राजगृह। आपको बता दें कि दोस्तों इसने क्या किया, बिंबिसार ने अंग प्रदेश को जीत करके, हमने अंग भी पढ़ा ना सोलह महाजनपद, तो अंग प्रदेश को जीत करके इसने अपने पुत्र अजात शत्रु को दे दिया। किसने? बिंबिसार ने क्या किया? अंग प्रदेश को जीता और अपने पुत्र अजात शत्रु को सौंप दिया था, ठीक है। चलिए अब तो बिंबिसार ने तीन विवाह किए थे। कितने? बिंबिसार ने तीन विवाह किए थे। पहला दोस्तों कोसल की राजकुमारी महाकोसला से, दूसरा वैशाली की लिच्छवी राजकुमारी चेलन्ना से, रानी चेलन्ना से, और इन्हीं से दोस्तों पुत्र होता है अजातशत्रु, जिसको दोस्तों अंग प्रदेश देते हैं ना। आपसे पूछ सकता है अजातशत्रु दोस्तों की मदर, मदर का नाम क्या था? तो चेलन्ना, ठीक है। और दोस्तों पंजाब के मद्र कुल की राजकुमारी छेमा के साथ विवाह करते हैं, ठीक है। मद, पंजाब के मद्र कुल की राजधानी छेमा के साथ विवाह करते हैं, ठीक है। याद रखेंगे बहुत इंपॉर्टेंट। और देखिए ये UPSI में क्वेश्चन पूछा गया था कि बिंबिसार का महल किसने बनाया? तो बिंबिसार का महल दोस्तों इसके वास्तुकार कौन थे? तो महागोविंद ने बनाया था, ठीक है। याद रखेंगे ये क्वेश्चन भी आपके UPSI में पूछा गया था, ठीक है, तो हमने इसमें डाल दिया। तो याद रखेंगे तीन इन्होंने शादी की और उससे दोस्तों जो पुत्र होते हैं अजातशत्रु, जो कि दोस्तों आगे बैठे गद्दी पे, वो चेलन्ना से हुआ था, ठीक, रानी चेलन्ना से, राजकुमारी चेलन्ना से, ठीक है। चलिए अब सो अजातशत्रु आता है। अजातशत्रु के दोस्तों कार्यकाल हम देखें तो दोस्तों 460 ईसा पूर्व से, क्या 460, सॉरी चार सौ बानबे ईसा पूर्व से लेकर के 460 ईसा पूर्व तक अजातशत्रु कहाँ बैठता? गद्दी पर बैठता है, ठीक है। इसे दोस्तों कुड़िक या फिर पितृहंता बोलते हैं। देखिए कुड़िक इसका उपनाम था और पितृहंता, पितृहंता क्यों बोलते हैं? क्योंकि दोस्तों इसने अपने पिता को मार के गद्दी बैठा। देखिए इसने अपने पिता, दोस्तों जो, जो Haryak Vansh था ना, Haryak Vansh, इसको पितृहंता वंश भी कहते हैं, क्योंकि सभी पुत्र अपने पिता को मार गद्दी बैठ रहे थे, ठीक है, ये चीज याद रखेंगे। चलिए याद रखेंगे, अजातशत्रु दोस्तों पितृहंता बोलते हैं, वैसे इस वंश को ही पितृहंता वंश कहते हैं, तो कोई बुरी बात नहीं, ठीक है, याद रखेंगे। देखिए इसके शासनकाल में प्रथम बौद्ध संगीति दोस्तों ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और ये क्वेश्चन दोस्तों याद रख लेना, UPSI में पूछा भी गया था कि दोस्तों प्रथम बौद्ध संगीति किसके काल में हुआ था, दोस्तों अजातशत्रु के काल में। कहाँ हुआ था, तो राजगृह की सप्तपर्णी गुफा में। कहां पर, आपसे यह भी पूछ सकता है कि सप्तपर्णी गुफा कहां पड़ता है, राजगृह में, ठीक है, राजगृह में। देखिए प्रथम बौद्ध संगीति किसके समय हुई, तो दोस्तों अजातशत्रु है ना, हमने बताया था कि राजा आजा महाराजा ना, राजा राजगृह, आजा अजातशत्रु के समय, महाराजा महाकश्यप दोस्तों ना, ये चीज हमने आगे पढ़ा, मतलब पढ़ा चुके हैं, ठीक है। चलिए तो पहली दोस्तों बौद्ध संगीति किसके समय हुई, अजातशत्रु के समय। और याद रखेंगे इसी के शासनकाल के आठवें वर्ष में, जब इनके शासनकाल दोस्तों आठवां वर्ष चला था, तभी दोस्तों महाबुद्ध जो बुद्ध जी को महापरिनिर्वाण होता दोस्तों इनकी मृत्यु हुई थी, बौद्ध बुद्ध की है ना, महात्मा बुद्ध की मृत्यु हुई थी। और इसके पुत्र दोस्तों उदयन ने इसकी हत्या कर दी। देखिए इसने अपने पिताजी को मार के गद्दी बैठा, फिर दोस्तों इसका पुत्र यानी जैसा करनी जैसी करनी वैसी भरनी, तो इसका पुत्र होता है उदयन दोस्तों, वो भी इसको मार देता। तो उदयन की बात करेंगे अब। तीसरे शासक दोस्तों Haryak Vansh के उदयन। उदयन की बात करते हैं दोस्तों, उदयन ने पाटलिपुत्र की स्थापना की। यार कहेंगे इसने दोस्तों क्या किया, इसका शासनकाल देखते हैं, उदयन का 460 से लेकर के 444 ईसा पूर्व तक रहता है। ये क्या करता है दोस्तों, इसका एक ये क्वेश्चन बहुत पूछता है कि पाटलिपुत्र की स्थापना की, क्या पाटलिपुत्र की स्थापना की, और पाटलिपुत्र को दोस्तों इसने अपनी राजधानी बना ली। क्वेश्चन ये आएगा कि पाटलिपुत्र की स्थापना किसने की, उदयन ने, और उसको अपनी राजधानी। अभी देखिए अभी तक क्या राजधानी थी, राजगृह थी। क्या थी, राजगृह दोस्तों राजधानी थी। इसने दोस्तों उदयन आया, ठीक है, उदयन आया, इसने क्या किया, इसने दोस्तों क्या किया, पाटलिपुत्र की स्थापना की और उसे अपनी राजधानी बना ली। ये आपके UPSI और यूपी पुलिस 2018 में पूछा गया कि पाटलिपुत्र की स्थापना किसने की, उदयन ने, ठीक है। और दोस्तों याद रखेंगे कि इसने क्या किया, इसने पटना में गंगा और सोन के संगम में दोस्तों एक किला बनाया, यानी पटना में गंगा और सोन नदी के जो संगम है दोस्तों वहां पर एक किला बनवाया। और इसके तीन पुत्र हुए, कौन, अनिरुद्ध, मुंडक और नागदशक। कौन कौन, अनिरुद्ध, मुंडक और नागदशक दोस्तों। तो अंतिम शासक दोस्तों इसका पुत्र बैठता गद्दी पे आगे, और दोस्तों ये अंतिम शासक होगा कौन सा, नागदशक। चलिए बात करते हैं नागदशक दोस्तों किसका पुत्र था, तो आपको पता होगा ये किसका पुत्र था, उदयन का। दोस्तों यह Haryak Vansh का अंतिम शासक था। यार के देखिए रेलवे ग्रुप डी में पूछा गया है। और नागदशक को शिशुनाग मारकर दोस्तों Shishunag vansh की स्थापना करता। देखिए नागदशक क्या था दोस्तों, ये Haryak Vansh का अंतिम शासक था। क्या था, Haryak Vansh का अंतिम शासक था, उदयन का लड़का था। इसे दोस्तों कौन मारता है, शिशुनाग मार्ग दोस्तों ये Haryak Vansh की, Haryak Vansh को समाप्त कर देता है और एक नए वंश की स्थापना करता है Shishunag vansh की, ठीक है। तो चलिए Haryak Vansh पढ़ चुके हैं, अब चलते हैं Shishunag vansh की तरफ। चलिए दोस्तों Haryak Vansh की Haryak Vansh को खत्म करके शिशुनाग शिशुनाग वंश की स्थापना करता। शिशुनाग वंश कब से कब तक चलेगा? तो 412 ईस्वी से लेकर के 344 ईस्वी तक, सॉरी ईस्वी नहीं ईसा पूर्व दोस्तों, 412 ईसा पूर्व से लेकर के 344 ईसा पूर्व तक शिशुनाग वंश रहेगा। तो शिशुनाग वंश का दोस्तों पहला शासक कौन होगा? शिशुनाग, ठीक है। इसका शासनकाल कब से कब तक रहेगा? 412 से लेकर तीन सौ अट्ठानबे ईसा पूर्व तक। और शिशुनाग वंश के संस्थापक कौन होंगे? शिशुनाग स्वयं हो जाएगा, अपने ही नाम पे इसने शासन का नाम रख लिया, ठीक है, याद रखेंगे। इसकी सबसे बड़ी सफलता क्या थी? अवंती राज्य को दोस्तों जीतकर मगध में मिलाया था। देखिए शिशुनाग वंश ने क्या किया, शिशुनाग ने क्या किया दोस्तों, अवंती को जीता और मगध मिला लिया, यानी मगध को, Magad Samrajya को बढ़ाता चला गया। और इसने अपनी राजधानी वैशाली स्थानांतरित कर ली, यानी पाटलिपुत्र से क्या कर ली, वैशाली को दोस्तों अपनी राजधानी बनाई। किसने? शिशुनाग ने, ठीक है। चलिए उसके बाद दोस्तों दूसरा शासक दोस्तों कौन आएगा? कालाशोक। कौन आएगा? कालाशोक दोस्तों तीन सौ चौरानबे से तीन सौ छियासठ ईसा पूर्व तक। और इसका उपनाम क्या था? काकवर्ण था। क्या नाम था? काकवर्ण। और दोस्तों इसने क्या किया, अपनी राजधानी पुनः पाटलिपुत्र कर ली, ठीक है। अभी देखिए इसके पिता ने क्या किया, वैशाली कर दी, है ना। शिशुनाग ने क्या किया था, वैशाली कर दी थी पाटलिपुत्र से। इसने दोस्तों कालाशोक ने पुनः दोस्तों पाटलिपुत्र अपनी राजधानी कर ली। और दोस्तों आपको पता होगा कि द्वितीय बौद्ध संगीति दोस्तों इसी के समय होता कालाशोक। हमने बताया था ना, वैश्य सबका काल है ना, वैश्य सबका काल है दोस्तों, है ना। वैश्य यानी वैशाली में सबका मतलब सभा कामी, और कालाशोक मतलब कालाशोक के कार्यकाल में, ठीक है। तो दोस्तों इसके शासनकाल में दूसरी बौद्ध संगीति हुई थी, कहां पर? वैशाली में, ठीक है, वैशाली, ठीक है। ये आपके रेलवे ग्रुप डी में पूछा गया क्वेश्चन था। और दोस्तों याद रखेंगे कि दोस्तों इसका दोस्तों अंतिम इस वंश का अंतिम शासक कौन होगा? महानंदिन, ठीक है, महानंदिन या फिर नंदीवर्धन कह सकते हैं दोस्तों, ठीक है। और ये वंश दोस्तों इसमें जो इंपॉर्टेंट था हमने पढ़ा दिया। तो दोस्तों इस वंश का यानी कि शिशुनाग वंश का अंतिम शासक कौन होगा? तो महानंदनी या फिर इसी का नाम क्या था, नंदीवर्धन भी इसको कहते थे। तो अंतिम शासक याद रखेंगे नंदीवर्धन था, ठीक है। चलिए अब दोस्तों उसके बाद दोस्तों तीसरा वंश आएगा नंद वंश, ठीक है। Magad Samrajya का जो तीसरा वंश है वो नंद वंश देखेंगे। यह 344 से लेकर के 322 ईसा पूर्व तक रहेगा। क्या? 344 से लेकर के 322 ईसा पूर्व तक रहेगा। देखिए यह इतिहास का प्रथम अक्षत्रिय दोस्तों, ये लोग क्षत्रिय नहीं थे, ये शूद्र होकर दोस्तों, ये शूद्र थे दोस्तों, ठीक। इन्होंने इनको पराजित किया और ये वंश पे बैठे दोस्तों। ये आपसे पूछा जाता है, रेलवे ग्रुप डी में पूछा गया कि प्रथम इतिहास का प्रथम अक्षत्रिय वंश जो क्षत्रिय ना होकर दोस्तों शासन किए। तो दोस्तों याद रखेंगे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पहला अक्षत्रिय वंश कौन सा, नंद वंश, ठीक है, याद रखेंगे। और दोस्तों यह जैन धर्म के समर्थक थे, इन्होंने जैन धर्म को दोस्तों पनाह दिया, ठीक है। चलिए तो इसके शासक कौन होगा दोस्तों? महापद्मनंद। क्या दोस्तों? महापद्मनंद दोस्तों याद रखेंगे ये नंद वंश के संस्थापक थे। महापद्मनंद क्या थे? ये नंद वंश के संस्थापक थे, याद रखेंगे दोस्तों। और महापद्मनंद दोस्तों स्वयं को एकराट कहता था। क्या बोलता था? स्वयं को एकराट की उपाधि देता था, यानी खुद को एकराट कहता था। और पुराणों में इसे सर्वक्षत्रांतक कहते थे, यानी कि सभी क्षत्रियों का नाश करना, क्योंकि दोस्तों ये क्षत्रिय नहीं था ना, तो इसने सभी क्षत्रियों को नाश किया था, तो उनको मार डाला था, इसीलिए इसको सर्वक्षत्रांतक कहते थे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों, इसने देखिए इसने सर्वप्रथम कलिंग विजय की। कलिंग विजय आपको पता हो, कलिंग के बारे में आप अशोक को ज्यादा जानते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले कलिंग को किसने जीता, कलिंग विजय किसने की, महापद्मनंद ने। फिर वहां एक नहर खुदवाई, जिसके बाद दोस्तों देखिए वहां पे क्या किया इसने, एक नहर खुदवाई, और नहर खुदवाई दोस्तों जिसका उल्लेख बाद में दोस्तों कलिंग शासक खारवेल ने अपने हाथी गुम्फा अभिलेख में किया था। यानी हाथी गुम्फा अभिलेख से हमें पता चलता है कि महापद्मनंद ने दोस्तों कलिंग पर विजय किया और वहां एक नदी खुदवा, नहर खुदवाया था, ठीक है। चलिए व्याकरणाचार्य दोस्तों पाणिनि आप जानते होंगे, वो दोस्तों इसके मित्र थे। किसके, महापद्मनंद के मित्र कौन थे, पाणिनि। आपको पता होगा ये संस्कृत के व्याकरणाचार्य थे दोस्तों, इनके बारे में आप खुद ही समझ सकते हैं कितने विद्वान थे पाणिनि जी, ठीक है। चलिए आगे दोस्तों घनानंद। अब दोस्तों घनानंद के बारे में पढ़ते हैं दोस्तों, किस किस वंश के थे, तो नंद वंश के दोस्तों महापद्मनंद, उसके बाद दोस्तों घनानंद आएगा, ठीक है। और घनानंद दोस्तों इसको बता दें कि यूनानी लेखकों लेखकों ने इसे अग्रमीज कहा। क्या बोला, अग्रमीज, यानी घनानंद को अग्रमीज के नाम जानते हैं। अग्रमीज मतलब होता है अमीर व्यक्ति, बहुत अमीर था, ठीक है। तो यूनानी लेखकों ने इसे अग्रमीज कहा। और आपको बता दें यह सिकंदर का समकालीन था। आपसे पूछा जा सकता है कि सिकंदर का समकालीन था कौन, तो दोस्तों इसके बारे में घनानंद। घनानंद दोस्तों नंद वंश का अंतिम शासक था। देखिए इसने क्या किया दोस्तों, चाणक्य की बेइज्जती कर दी थी भरे सभा में, और चाणक्य ने दोस्तों इससे बदला लेने सोचा और उन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य को ढूंढा और चंद्रगुप्त मौर्य की सहायता से इसको नष्ट, मतलब इस, इनके शासनकाल को नष्ट कर देते चाणक्य जी, ठीक है। चलिए तो दोस्तों यह सिकंदर का समकालीन था और घनानंद नंदवंश का अंतिम शासक, और कह सकते हैं दोस्तों Magad Samrajya का भी अंतिम शासक था, ठीक है। आरआरबी ग्रुप डी में पूछा गया नंदवंश का अंतिम शासक कौन होगा, घनानंद। और Magad Samrajya का अंतिम शासक देखिए यूपी पुलिस में पूछा गया दो हजार तेरह में, तो भी आपको घनानंद बताना है, ठीक है। और याद रखना कि चंद्रगुप्त मौर्य ने चाणक्य की सहायता से घनानंद को हराकर मौर्य वंश की स्थापना की, यानी कि Magad Samrajya को किसने डिस्ट्रॉय किया, तो दोस्तों किसने खत्म किया Magad Samrajya को, तो दोस्तों किसने कर दिया खत्म, तो मौर्य वंश ने। मौर्य वंश के कौन, चंद्रगुप्त मौर्य ने दोस्तों इसको डिस्ट्रॉय करके दोस्तों मौर्य वंश की स्थापना की। ये भी आपके UPSI में पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, कई बार पूछा गया। तो आई होप दोस्तों ये चीजें बहुत अच्छे समझ में आएंगी। नेक्स्ट वीडियो हमारा दोस्तों मौर्य वंश का होगा, किसका, मौर्य वंश के बारे में अगले वीडियो में हम देखेंगे, ठीक है। चलिए उसके पहले बता दोस्तों कि अगर आप संपूर्ण इतिहास बना दें इस प्लेलिस्ट पे जाइएगा, और जिसको ई बुक चाहिए है ना, PDF जिनको चाहिए दोस्तों ये ले सकते हैं, पचास रुपये पे करके संपूर्ण इतिहास का मिल जाएगा, ठीक है, पूरा इतिहास होगा। और आंदोलन यानी कि तीनों इतिहास आपके प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन और आधुनिक, इसके अलावा आंदोलन सब कुछ होगा मात्र पचास रुपए में। कैसे, तो Gyan RBL ऐप पे जाइए दोस्तों, वहां से जा करके इसको आप परचेस कर सकते हैं। जैसे दोस्तों आप Gyan RBL ऐप पे जाएंगे, देखिए देख सकते हैं इस तरीके से आपको मिल जाएगा संपूर्ण भारतीय इतिहास ई बुक के नाम से, ठीक। इसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है, वहां जाकर के ये परचेस कर सकते हैं। इसके अलावा कंप्यूटर बैच है दोस्तों, स्टैटिक जीके ई बुक है, और दोस्तों ये सफलता 2.0 बैच है, तो जाइए जो भी आपको चाहिए दोस्तों ले सकते हैं। Thank you, धन्यवाद। कैसी लगी क्लास जरूर बताइएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।